तो क्या आप भी बनना चाहती हैं जल सखी? नहीं पता है आपको कि आवेदन कैसे करना है, आवेदन कब से शुरू होंगे, आवेदन होना शुरू हो चुके हैं या फिर कितने डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे, पात्रता, चयन प्रक्रिया, योग्यता, संपूर्ण जानकारी जल सखी के बारे में इस वीडियो में मिलने वाली है। ये भी बताएंगे कि वो जो पांच जल सखियाँ नियुक्त थी उसी में से आवेदन होंगे या अलग से आवेदन भी आप कर सकते हैं। संपूर्ण जानकारी वीडियो में मिलेगी और सही और सटीक जानकारी लेने के लिए चैनल को पूरा देखें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी से, ताकि इस तरह के अपडेट आपको रोज़ाना आपके मोबाइल पर सबसे पहले मिलती रहे और शेयर करना ना भूलें। ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ सरकार महिलाओं को आत्मनिर्भर और सक्षम बनाने के लिए प्रतिवर्ष बहुत प्रयास करती चली आ रही है। पिछली बार की गई बीजी सखी योजना भी इसका एक उदाहरण है, जिसकी सफलता को देखते हुए इस बार सरकार ने यूपी ग्राम पंचायत में जल सखी भर्ती 2022 निकाली है, जिसकी संपूर्ण जानकारी आप इस वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देख लीजिए, योजना का नाम जल सखी भर्ती, उत्तर प्रदेश राज्य का नाम, मासिक वेतन छः हज़ार रुपये और पद जो है बीस हज़ार पद हैं। उद्देश्य महिलाओं का सामाजिक और आर्थिक विकास करना और दसवीं बारहवीं पास महिलाओं के लिए ये नौकरी है। फॉर्म भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और ऑफलाइन कार्यालय पर प्राप्त कर सकते हैं। वैसे इसमें ऑफलाइन ही आवेदन होंगे, ऑनलाइन नहीं होंगे, ठीक है। इसके बाद क्या काम करेंगी उत्तर प्रदेश जल सखी योजना के अंतर्गत भर्ती हो करने होने वाली महिलाएं? उत्तर प्रदेश गांव में चल रही जल नल योजना के तहत इनको बिल वितरण और उनकी वसूली का काम भी जल सखी करेंगी, ठीक है। जैसे कि बिजली बिल का वसूली बिजली सखी यानी कि विद्युत सखी करती है, उसी तरह से जल सखी करेगी अब जल वसूली का काम, ठीक है। अगर आप यूपी जल सखी भर्ती योजना 2022 में आवेदन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखें और प्रक्रिया, चयन प्रक्रिया, पात्रता, मापदंड सभी जानकारी आप पा सकते हैं। अब हम यहाँ पर आपको दिखाएंगे एक पेपर की कटिंग, ठीक है। ये देख लीजिए आप लोग, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि बीस हज़ार जल सखियों की नियुक्तियों की तैयारी। प्रदेश में हर घर नल योजना के तहत पानी के बिलों के वितरण और वसूली के लिए जल सखी तैनात की जाएंगी। पहले चरण में बीस हज़ार से अधिक जल सखियों की नियुक्तियां होंगी। राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत गठित महिला स्वयं सहायता समूह से जल सखियों का चयन किया जाएगा। सरकार का 2024 तक हर घर को नल से जल उपलब्ध कराने का लक्ष्य है, जिसके लिए हर परिवार को कनेक्शन लेना होगा। कनेक्शन का जल कनेक्शन का बिल और इसकी वसूली के लिए हर ग्राम पंचायत में एक जल सखी तैनात की जाएगी। जल सखी को करीब छः हज़ार रुपये मासिक वेतन देने का विचार किया गया है। ग्राम विकास विभाग और मिशन के स्तर पर जल सखी तैनात करने की योजना बनाई जा रही है। अब जैसे कि आप ये सोचेंगे कि हमने तो हम समूह में जुड़े हुए नहीं हैं तो क्या हम आवेदन कर सकते हैं, उसके लिए भी आप वीडियो देखिए। आपको सबसे पहले अपने क्षेत्र में चल रहे महिला समूहों से संपर्क करना पड़ेगा, यानी कि अगर आप पहले समूह से नहीं जुड़े हुए हैं तो आज ही समूह से जुड़ जाइए। नौकरी करना चाहते हैं जल सखी की तो samuh से पहले से ही जुड़े रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हालांकि जब भर्ती जैसे तुरंत आवेदन होना जैसे आज से शुरू हो गया, अब आज ही आप samuh में जुड़ने जाएंगी तो ना तो आप samuh में जुड़ पाएंगी और ना तो आप कोई नौकरी कर पाएंगे और ना ब्लॉक वाले आपके आवेदन को स्वीकार करेंगे। इस बात को ध्यान रखिएगा, ज़्यादातर यही होता है। मैंने ये देखा है ये चीज़ें कि जब कोई भर्तियाँ, नौकरियाँ, नई नई नौकरियाँ samuh में आती हैं ना, तो लोग क्या करते हैं कि samuh में जुड़ना शुरू हो जाते हैं तुरंत कि बस ये नौकरी आ गई है, फला इंसान फला इंसान मतलब कि samuh में जुड़ने लगता है। तो इस तरीके से ब्लॉक वाले उसे अस्वीकार पूरी तरीके से रिजेक्ट कर देते हैं उस आवेदनों को जो केवल नौकरी के लिए samuh में जुड़ रहे हैं। तो आपको केवल नौकरी के लिए samuh में नहीं जुड़ना है, ठीक है। तो इस वजह से मान लेते हैं आप, आपको मैंने अभी पहले से ही बता रखा है jalsakhi के बारे में, तो आप अगर चाहती हैं कि मैं jalsakhi की नौकरी करूं तो आप आज ही jalsakhi का नौकरी करना चाहती हैं तो samuh से जुड़ जाइए, कोई भी samuh बना लीजिए या samuh में जुड़ जाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो, तो ये होगा, तो जब तक नौकरियां आएंगी, जब तक आप आवेदन करेंगे तब तक तीन चार महीने बीत चुके होंगे, तो ब्लॉक वाले भी आपके आवेदन को स्वीकार कर लेंगे, ठीक है। फिर आप इनमें से यूपी जल सखी योजना का एप्लीकेशन फॉर्म मांग सकती हैं, ठीक है। इसके बाद फिर आप सही से आवेदन फॉर्म में मांगी गई जानकारी डालने के बाद आप मांगे गए सभी दस्तावेज को उसमें साथ में लगवा दें। फिर आप उसे महिला स्वयं सहायता samuh को जमा कराकर उसकी रसीद लेना ना भूलें, ठीक है। अब आप सोचेंगे कि इसके लिए डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे, तो डॉक्यूमेंट्स अभी त-, अभी तक अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो फटाफट से बनवा लीजिए। आधार कार्ड या पहचान पत्र, पैन कार्ड या bank PAN card, bank passbook और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जो कि बहुत ही ज़रूरी है। मोबाइल नंबर भी ज़रूरी है, स्मार्टफोन भी आपके पास होना बहुत ज़रूरी है अगर आप jalsakhi बनना चाहती हैं तो। नहीं आता है तो स्मार्टफोन चलाना सीख लीजिएगा, ठीक है। आजकल तो फ़िलहाल सभी को आता है लगभग लगभग। और मूल निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मार्कशीट, दो पासपोर्ट साइज फोटो, तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाले हैं जल सखी योजना में आवेदन करने के लिए, ठीक है। इसके बाद पहले चरण में संपूर्ण उत्तर प्रदेश में बीस हज़ार जल सखियों की, आ, भर्तियां आयोजित की जाएंगी, यानी कि कई चरण में जल सखियों की भर्तियां होने वाली हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और एक बात बता देना चाहेंगे, एक चीज़ और यहाँ पर कि जो अभी पांच जल सखियों की राजस्व गांव में नियुक्तियां हुई थी, उन जल, जल सखियों से इनका कोई लेना देना नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है, ठीक है। हो सकता है उसी में से कोई महिला को ये भी मतलब सुझाव दिया गया है यहाँ पर कि उन्हीं में से एक महिला को रख दिया जाएगा जो अच्छा काम कर रही होगी, और नहीं होता है तो अलग भी महिला हो सकती है, ज़रूरी नहीं है उसी में से कोई एक महिला को नियुक्तियाँ दी जाए इसमें, ठीक है। और उसके बाद कई चरण रखे गए हैं, जैसे पाँच छः दस चरण, इस तरह से चरण तरीके से बनाया गया है। तो पहले चरण में बीस हज़ार जल सखियाँ बनाई जाएंगी, यानी कि बीस हज़ार महिलाएं जल सखी बनने वाली हैं पहले चरण में। इसके बाद जो जल सखी की भर्ती की जाएगी उनका वेतन होगा छः हज़ार रुपये। तो बहुत लोग कमेंट करते हैं कि मैम ऐसा कुछ नहीं है, सरकार ऐसा कुछ नहीं करेगी, छः हज़ार मानदेय नहीं देगी। तो देखिए अब भर जब रखा गया है मानदेय तो उनको मिलेगा। हालांकि हम मानते हैं कि सरकार लेट से मानदेय देती है, लेकिन देगी, ऐसा नहीं है, जब बोला गया है तो दिया जाएगा, इसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद jalsakhi भर्ती योजना के बारे में बाकी वेबसाइट झूठ फैला रही हैं। अगर आपको सही जानकारी लेनी है तो आप मतलब कि जैसे कि बहुत लोग बताते हैं कि जैसे ऑनलाइन आवेदन होगा, तो हम आपको अभी से ही बता देना चाहेंगे जल सखी का ऑनलाइन आवेदन नहीं होने वाला है, ठीक है, ऑफलाइन ही।
तो हम आपको एक बात और बता देना चाहेंगे यहाँ पर कि ये जो जल सखियाँ बन रही हैं, इनका एक ऑफिस भी बनेगा जहाँ पर पानी की टंकी बनाई जाएगी। वहाँ पर आपने देखा होगा एक कार्यालय होता है छोटा सा, उस वैसा ही जैसे बनता है नॉर्मली वैसा ही कार्यालय रहेगा, वहाँ पर जल सखी बैठेगी, ठीक है।
और एक चीज़ और जान लीजिए आप सभी कि jaljiwanmission के अंतर्गत समझ लीजिए तीन दशमलव साठ करोड़ का बजट तैयार किया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, ठीक है।
और भी एक बात बताना चाहेंगे हम आपको, आपने हो सकता है कहीं पर सुना हो या देखा हो कि jalsakhi की भर्तियाँ शुरू हो चुकी हैं।
इसके बाद jaljiwanmission की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में ही कर दी थी हालांकि, लेकिन अब जल सखियाँ की भर्तियाँ उत्तर प्रदेश में होने वाली हैं और भी जगह और भी राज्यों में जल सखियाँ बनी हुई हैं पहले से।
आवेदन कर, आवेदन आप लोग जाइए, जल्दी जल्दी आवेदन करिए, ऑफलाइन ब्लॉक में जाइए आवेदन करिए। तो देखिए हम आपको सच्चाई बता देना चाहेंगे, जो सच्चाई है वही हम आपको बताएंगे, गलत जानकारी बिल्कुल नहीं देंगे कि अभी आवेदन शुरू नहीं हुए हैं jalsakhi के।
जल जीवन मिशन के तहत काम लगातार चल रहे हैं, लेकिन अपने यहाँ पर नहीं था अभी तक।
अगले साल यानी कि 2023 से इसके आवेदन होना शुरू हो जाएंगे, मार्च या अप्रैल या मई तक, ठीक है। ऐसे में आवेदन होना शुरू होंगे, अभी आवेदन शुरू नहीं हुए हैं। हालांकि मैंने आपको केवल जानकारी देने के लिए ये वीडियो बनाई थी ताकि आप लोग भी सतर्क रहें, अलर्ट रहें। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे इस तरह के अपडेट पाने के लिए। अगर आप सही जानकारी लेना चाहते हैं तो आप सही जगह पहुँच गए हैं, तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर दें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। जैसे ही इसके आवेदन शुरू हो जाएंगे हम आपको ज़रूर बताएंगे वीडियो के माध्यम से कि हाँ आज या कल या एक हफ्ते बाद से आवेदन होना शुरू हो रहे हैं। 2023 में ही आवेदन होंगे। 2022 का लास्ट मंथ चल रहा है, आप जानते हैं अभी आवेदन कोई भी नहीं होने वाले हैं, क्योंकि जो भी आवेदन होना शुरू होते हैं samuh में आपने देखा होगा अप्रैल मई मार्च इस मौसम में, इस महीने में आवेदन होना शुरू होते हैं। हमेशा ऐसा ही नियम चालू हो, चालू है। ऐसे लगातार जो भी आपने नौकरियां देखी होंगी इसी समय पे आती हैं, लागू होती हैं। जैसे ही कोई और अपडेट आती है आप लोगों तक सूचना पहुंचा देंगे। सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.